फाइनली दोस्तों iPhone 14 के लाइनअप आ चुके हैं, जहां पर चार फोन्स लॉन्च हुए हैं, iPhone 14, iPhone 14 Plus, इसके अलावा Pro एंड Pro Max। चारों के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या ऐसे 10 चेंजेस है जो कि आपको इस फोन्स के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ इस वीडियो में मैं आपको इसके कुछ features, then price and then यहाँ पर मैं ये भी बताऊंगा कि iPhone 13 और 12 में कितना ज़्यादा प्राइस का ड्रॉप हो सकता है, जो कि आपको फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे सेल और अमेजॉन के ग्रेट इंडियन जो सेल होते हैं उसमें देखने को मिलेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक कीजिएगा, 3000 लाइक टारगेट है, पार करा दीजिएगा। अब यहाँ पर से सारे पॉइंट्स को मैंने नोट करके रख लिया है। तो जो सबसे पहला चेंजेस आपको देखने को मिल रहा है कि 13 का सीरीज अगर आपने देखा होगा तो उसमें आपको ना अलग-अलग स्क्रीन के साइजेस देखने को मिलते थे। इस बार आपको 14 सीरीज के अंदर जो 14 और 14 Plus आया है उनमें ऑलमोस्ट सारे फीचर्स सेम है, बस स्क्रीन साइज का फर्क आपको मिलेगा। तो 6.1 इंचेस आपको नॉर्मल वाला जो 14 सीरीज है उसका जो नॉर्मल वेरिएंट है उसमें मिलेगा, और 14 का जो प्लस वाला मॉडल है उसमें आपको 6.7 इंचेस का डिस्प्ले मिलेगा। तो मेरे हिसाब से थोड़ा बेटर हो जाता है, क्योंकि यार अगर आपका बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं है और आपको बड़ा स्क्रीन चाहिए तो यार आप इस वाले मॉडल को डेफिनेटली देख सकते हैं। दूसरा जो आपको मेजर चेंजेस मिलेगा iPhone 14 के जो Pro एंड Pro Max वाला वेरिएंट है उसमें आपको हायर ब्राइटनेस देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों डिस्प्ले में आपको जो Pro एंड Pro Max वाला वेरिएंट है उसके अंदर ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी ऑप्शन मिलेगा, तो ये एक अच्छी बात है। एंड जो तीसरा चेंजेस आपको मिलेगा जो कि फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा, हम लोग नॉच से ना बहुत ज़्यादा यार दुखी होते हैं, इतना बड़ा नॉच बहुत ज़्यादा ही बड़ा हो जाता है। वैसे 14 एंड 14 Plus में नॉच थोड़ा बड़ा रहेगा और जो Pro एंड Pro Max है उसमें पिल शेप्ड नॉच आपको मिलता है। तो जो है ना मतलब नॉच का अगर आप साइज देखते हैं बहुत कम हो जाएगा। वैसे हाँ नॉच होगा ही यार, क्योंकि फेस आईडी और इसके अलावा जो सेंसर्स रहते हैं वो सारे मिलेंगे। वैसे यहाँ पर से दोस्तों बताया ये जा रहा है कि प्रॉक्सिमिटी सेंसर आपको बिहाइंड द डिस्प्ले मिलेगा, तो इसी की वजह से ये लोग थोड़ा कम कर पाए हैं। और यार ये चीज़ कब हटेगा वो तो कहना मुश्किल है, क्योंकि आज के फ़ोन्स में बिंदी नॉच होता है, बट मुझे नहीं लगता ये हटेगा फिलहाल के लिए, जब तक उसको ना अंदर जो डिस्प्ले के अंदर कैमरा है वो नहीं लाया जाएगा, तो वो बाद में देखा जाएगा। बाकी और क्या चीज़ें यहाँ पर चेंजेस मिलेंगे, तो यहाँ पर ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट आपको देखने को मिलने वाला है Pro एंड मैक्स वाले वेरिएंट में, लेकिन जो प्लस वाला वेरिएंट है उसमें आपको ए फिफ्टीन वाला ही मिलेगा, जो कि 13 Pro वाला जो सीरीज में आता था ना वो वाला, जहां पर आपको 5 कोर जीपीयू देखने को मिल जाएगा। तो वो एक थोड़ा सा एडेड बेनिफिट जरूर देगा अगर आप गेमिंग ये सब करते हैं। और इंप्रूव्ड बैटरी परफॉर्मेंस भी मिलने वाला है सारे सीरीज के अंदर, चारों मॉडल के अंदर आपको ना जो बैटरी की परफॉर्मेंस है वो अच्छी मिलेगी। इसके अलावा दोस्तों iPhone 14 के पूरे लाइनअप के अंदर आपको क्रैश डिटेक्शन का भी ऑप्शन मिलेगा। तो खुदा ना खास्ते लेट सपोज गलती से कुछ क्रैश हो जाता है ट्रैवलिंग के दौरान, तो आपका जो भी पूरा लोकेशन का डिटेल्स है आपके इमरजेंसी कॉन्टैक्ट को भेज दिया जाएगा। ये यूजफुल रहेगा काफी सारे सिनेरियोज में, बट ऐसा कभी आपके साथ ना हो, यही मेरे तरफ से दुआ रहेगी।
खैर अभी तक वीडियो अच्छा लग रहा है लाइक कर देना। वैसे इसके अलावा दोस्तों एक और अपग्रेड है, प्रो एंड प्रो मैक्स वाले वेरिएंट में आपको 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर मिलता है, तो डेफिनेटली आपकी ना कैमरा जो क्वालिटी होगी वो और इंप्रूव होगी, डिटेलिंग और अच्छा होगा। वैसे सारे चारों लाइनअप के अंदर आपको ना वीडियो की क्वालिटी और इंप्रूव कर दी गई है और सारे फोन्स के अंदर दोस्तों जो फ्रंट कैमरा है उसमें आपको जो क्वालिटी है वो और इंप्रूव की गई है in terms of low light pictures, क्योंकि एफ वन पॉइंट नाइन अपर्चर कर दिया गया है, तो उसकी वजह से पिक्चर की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी और फोकसिंग वाला भी ऑप्शन यहाँ पर एड ऑन कर दिया गया है। तो ये सारे टेक्नोलॉजीज यहाँ पर एड ऑन किए गए हैं कैमरा डिपार्टमेंट में। तो प्रो और जो प्रो मैक्स है उसमें क्वालिटी अच्छी मिलेगी और जो छोटे वाले वेरिएंट है उसमें थोड़ी सी इन्हेंसमेंट और अच्छी कर दी गई है अगर आप फ्रंट कैमरा को देखते हैं तो। और एक चीज चेंज किया गया है, जो यूएस वाले वेरिएंट रहेंगे जो भी iphone के 14 लाइनअप के, उनमें आपको जो डेडिकेटेड सिम स्लॉट रहता है वो नहीं मिलेगा, ई सिम स्लॉट ही मिलेगा। तो वो भी एक बड़ा चेंज किया गया है यूएस वाले मॉडल के लिए। तो अगर मैं सारी चीजों को समअप करके आपको बताऊं प्राइस बताने से पहले, तो देखो जो iPhone 14 का जो पूरा लाइनअप है उनमें अगर आप पीछे की तरफ से देखते हैं तो कोई भी डिजाइन में चेंजेस नहीं की गई है। चलो ठीक है, जो आपको डिजाइन मिलता है वो भी एक तरीके से ठीक है, लेकिन फ्रंट में आपको प्रो एंड प्रो मैक्स में जो पिल शेप का आपको नॉच मिल रहा है वो थोड़ा सा एक अपग्रेड रहेगा। 48 मेगापिक्सल का यही दो वेरिएंट में आपको कैमरा अपग्रेड मिल रहा है। बाकी सारे चारों वेरिएंट्स में फ्रंट कैमरा थोड़े इंप्रूव मिलेंगे, सारे में आपको बैटरी बैकअप अच्छा मिलेगा। चिपसेट जो दो छोटे वाले वेरिएंट है उनमें आपको सेम ए फिफ्टीन मिलेगा, लेकिन अच्छा खासा आपको जीपीयू ये सब अपग्रेड देखने को मिल रहा है, यानी कि कोर्स के टर्म में अगर बोली जाए तो वहां पर आपको अपग्रेड देखने को मिलेगा। इसके अलावा आपको जो हायर वाला वेरिएंट है उसमें ए सिक्सटीन बायोनिक चिपसेट का यूज किया गया है, तो अगेन परफॉर्मेंस अच्छी हो जाएगी। और जो क्रैश डिटेक्शन है वो एक एड ऑन फीचर है जो कि मेरे हिसाब से काफी सारे सिनेरियोज में यूजफुल रहेगा। और इसके अलावा जो सिरामिक सील्ड है, बाकी जो आपको जो रेजिस्टेंस मिलता है, वाटरप्रूफ, ये सब सब कुछ जो भी आपको मिलता है हर एक चीज मिलेगा। वही है आपको वहां पर से चार्जर ये सब जो बॉक्स में नहीं मिलता वो सारी चीज तो जैसे हैं वैसे के वैसे ही रहेंगे। बाकी यहाँ पर से आपको कलर वेरिएंट की बात करते हैं तो जो 14 वाला जो बेस वाला मॉडल है 14 एंड 14 Plus, उसमें आपको अलग अलग कलर्स मिलते हैं, midnight, straight, blue, purple and product red. And 14 Pro and 14 Pro Max की बात करते हैं तो यहाँ पर से आपको space black, silver, gold and deep purple देखने को मिल जाता है। अब चलो प्राइस की बात कर लेते हैं। तो अगर मैं प्राइस आपको बताऊं तो 12 लाइनअप से अगर मैं आपको स्टार्ट करके प्राइस बताऊं तो जब ये इंडिया में लॉन्च हुआ था तो उसका प्राइस यहाँ पर आप देख सकते हैं। वैसे 12 मिनी भी था उस समय। बाकी 13 लाइनअप की बात करते हैं तो उसके भी प्राइसेस आप यहाँ पर से देख लो। अब ये दो प्राइसेस मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, ताकि आपको ना एक आइडिया रहे कि किस तरीके से इन्होंने प्राइस को इंक्रीज किया है। और यहाँ पर से दोस्तों ऑफिशियली अगर मैं आपको दिखाऊं तो जो पूरा लाइनअप है ना उनके प्राइसेस को अगर आप लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं तो 13 में आपको ना 599 डॉलर अभी भी दिखाया जा रहा है, पिछले बार 699 डॉलर का था वो, तो वहां पर हंड्रेड डॉलर्स का डायरेक्ट कट मिला है। तो जाहिर सी बात है सेल के दौरान आपको और डिस्काउंट मिलेगा। वैसे चलो आप मुद्दे पे आते हैं कि iPhone 14 का जो पूरा लाइनअप है उसका प्राइस क्या है। तो यहाँ पर से मैं आपको बारी बारी से बताता हूँ। iPhone 14 की बात करते हैं तो 128 वाला वेरिएंट आपको 79,900 में मिलेगा, 256 वाला मॉडल आपको 89,900 में मिलेगा, पाँच सौ बारह जीबी वाला वेरिएंट एक लाख नौ हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये में मिलेगा। यहीं पर दोस्तों 14 Plus की बात करते हैं तो वन ट्वेंटी एट जीबी आपको 89,900 से स्टार्ट होता हुआ दिखेगा, जो कि ऑल द वे 1,19,900 तक जाएगा। इसके अलावा 14 Pro की बात करते हैं तो इसका 128 वाला वेरिएंट एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ रुपये से स्टार्ट होगा, यानी कि one twenty nine nine hundred, जो कि जाएगा वन टी बी तक one lakh seventy nine thousand nine hundred की कीमत तक। और फाइनली अगर iPhone 14 Pro Max की बात करते हैं तो 128 वाला वेरिएंट one lakh thirty nine thousand nine hundred से स्टार्ट होता हुआ पूरा जाएगा one lakh eighty nine thousand nine hundred की कीमत तक। मतलब यार दो दो लाख रुपए का फ़ोन बहुत ज़्यादा ही हो जाएगा। खैर अब चलो ये सारे प्राइजेस तो मैंने आपको बता दिया। अब इनकी अवेलेबिलिटी कब तक होगी तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो जो 14 का है उसका अवेलेबल होगा आपको 16 सितंबर से, 14 Plus आपको 7 अक्टूबर से स्टार्ट होता हुआ दिखेगा। प्री बुक ये सब भी आपको करने का मौका मिल जाएगा, तो लिंक्स दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जाके देख सकते हैं। और बाकी दोस्तों अगर प्रो एंड प्रो मैक्स की बात करते हैं तो इसको आप प्री ऑर्डर कर सकते हैं 9 सितंबर से और ये आपको अवेलेबल हो जाएगा 16 सितंबर के बाद से। तो आप बताओ कि आप कौन सा फ़ोन खरीदने में इंटरेस्टेड हैं। अब जो मुद्दे पे आते हैं कि यार जो आपका सेल होने वाला है ना फ्लिपकार्ट एंड अमेजॉन का, जो कि कुछ दिनों के बाद आपको मिलेगा, तो उसमें पुराने आईफोन्स के क्या प्राइजेस हो सकते हैं। तो अगर मैं आईफोन 12 की बात करता हूं, जो कि नॉर्मली मतलब अगर अभी आप देखते हैं तो 50 के ऊपर मिलता है, लेकिन लास्ट ईयर जो बिग बिलियन डे सेल था उसमें जितना मुझे याद है 50,000 के नीचे, यानी कि अगर आप ऑफर लगा करके लेते ना तो 47 के अराउंड मिल जा रहा था। मैं 128 वाला वेरिएंट लिया था, जिसका स्क्रीनशॉट मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। सारे ऑफर लगा करके डिस्काउंट प्राइस के हिसाब से आप देख सकते हैं। वैसे एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास है तो अच्छी बात है, क्योंकि इस बार भी सेल में आपको ऑफर मिलने वाला है, और नहीं है तो आप life time free credit card ले सकते हैं। इसी महीने के लिए अवेलेबल है ये ऑफर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है, आप चाहो तो जाकर के अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, एसबीआई का क्रेडिट कार्ड पे भी ऑफर है जो कि अमेजॉन पे चल रहा है, तो दोनों के लिंक्स मैं दे दूंगा। वैसे हाँ, बेस्ट क्रेडिट कार्ड का भी वीडियो आ चुका है, तो आप उसको देखिएगा इस वीडियो के खत्म होने के बाद। अगर आप अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली आपको ना पांच सात हजार का आराम से डिस्काउंट मिल जाएगा, तो उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। अब इस साल जाहिर सी बात है इससे कम प्राइस में आपको मिलेगा। ऑलरेडी बैनर ये सब आ गया है, ऑलरेडी यहाँ पर एक्स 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 दिखाया जा रहा है, बट ठीक है, इसका प्राइस अगेन आपको बढ़ जाए, मतलब कम होता हुआ दिख जाएगा सेल के दौरान। अब कितना होगा तो अभी जो एक्सपेक्टेड मैं सोचता हूँ, जितना आपको अभी ऑनलाइन दिख रहा है 52 53 के आसपास, उससे दस हज़ार कम आराम से आपको मिलेगा। और जो 13 वाला लाइनअप है जो कि अभी तकरीबन 69,000 के अराउंड मिल रहा है, मतलब सत्तर हज़ार के आसपास, उस पर भी आपको पंद्रह हज़ार के अराउंड आराम से डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यही सारे चीज़ है जो कि मैं समझता हूँ। वैसे हाँ, iPhone 12, iPhone 13 और जो पूरे सीरीज़ है ना, उनके जो भी प्राइस ड्रॉप होंगे उनके रिगार्डिंग एक डेडिकेटेड वीडियो आएगा, तो उसके लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लीजिएगा।
अब देखो ये सारे चेंजेस के बाद आपको क्या लगा iPhone 14 आपके लिए कौन सा मॉडल ज़्यादा अच्छा है? अगर आप मुझसे पूछते हैं तो छोटा डिस्प्ले के हिसाब से 6.1 ठीक है, बट आई थिंक ज़्यादातर लोग iPhone 14 का जो प्लस वाला वेरिएंट है उसको खरीदने में इंटरेस्टेड होंगे। बट ये तो मेरा सजेशन है, बाकी आप कौन सा फ़ोन खरीदने में इंटरेस्टेड हो प्लीज़ बताना, क्योंकि देखो अगर मैं आपको डायरेक्टली बताऊँ ना तो 14 एंड अगर 13 को आप कंपेयर करते हैं तो पीछे से कुछ वैसा ज़्यादा फर्क नहीं मिलेगा। अगर फ्रंट से देखा जाए अगेन ज़्यादा टेंशन नहीं है। तो अगर आप 13 Pro Max को नहीं खरीद रहे हैं जहां पर आपको डिस्प्ले ये सब बड़ा मिल जाता है, same kind of exactly overall देखा जाए मतलब आपको फीचर वाइज आपको 14 Plus में देखने को मिल जा रहा है, तो ये एक अच्छी बात होगी, मतलब आपको ना सस्ते में अच्छा खासा चीज़ों का मज़ा मिल जाएगा। खैर बस यही था मेरा ओपिनियन, आपका क्या सोच विचार है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए यार, क्योंकि कमेंट बॉक्स खुला है। बाकी इस वीडियो में इतना ही, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.